नमस्कार दोस्तों, वापस से आ चुके हैं एक और नए वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक और नया इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं कि वो क्वेश्चन क्या है। चलिए मैं यहाँ पर कुछ एंटर करता हूँ। यहाँ पर ये हो रहा है आपके लिए कुछ एंटर, यही होगा आपका क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं क्या है, मैं पहले एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कुछ कुछ एंटर किया और यहाँ पर कुछ निकल कर आ गया आउटपुट में। दरअसल ये पॉलिनोमियल का Coefficient है वन जीरो थ्री टू, ये पॉलिनोमियल का Coefficient है, ये भी पॉलिनोमियल का Coefficient है और जो पॉलिनोमियल है उसको प्रोडक्ट करने के बाद जो वैल्यू आया वो यहाँ पर है। तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर पॉलिनोमियल का प्रोडक्ट निकालना है। जैसे कि एक पॉलिनोमियल हो गया one plus zero x plus three x square plus two x cube. यहाँ पर मैं उस पावर में नहीं लिख पाया हूँ, मैं ऐसे ही लिखा हूँ तो आप समझ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर पॉलिनोमियल टू है, two plus zero x plus four x square और उसका प्रोडक्ट जो आया वही आया। तो आपको यही करना है। क्या करना है आपको, आपको यूजर से जितना भी Coefficient है पॉलिनोमियल का उसको एक एरे में लेना है। फिर जो दूसरा पॉलिनोमियल का जो Coefficient है वो किसमें लेना है, दूसरे एरे में लेना है। और उसके बाद आपको प्रोडक्ट्स का जो Coefficient आया है वो आपको क्या कराना है, प्रिंट कराना है। तो चलिए देखते हैं कि इसको हम लोग सॉल्व किस तरह करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूं मैं किस तरह से इसको सॉल्व करूंगा। यहाँ पर देखिए system dot out dot print l enter the length of first array. First array का आप लेंथ एंटर करवा रहे हैं यूजर से। क्यों एंटर करवा रहे हैं? क्योंकि हम लोग को एक एरे इनिशियलाइज करना है जिसमें सारा कोएफिशिएंट्स स्टोर होने वाला है। तो लेंथ आप एरे से, एरे का जो लेंथ है वो यूजर से मांगा आपने। उसके बाद क्या है, क्या आपने यहाँ पर, आपने यहाँ पर क्या किया कि जो कोएफिशिएंट्स है उसको फर्स्ट वाले एरे में यहाँ पर इनपुट ले लिया है। यहाँ पर देखिए ए वन एक एरे है जिसमें इनपुट होने वाला है, ए टू दूसरा एरे है जिसमें एक और पॉलिनोमियल का कोएफिशिएंट्स इनपुट होने वाला है। यहाँ पर एन में आपका क्या हो रहा है, जो लेंथ है एरे वो स्टोर हो रहा है। और यहाँ पर देखिए for i is equal to zero, i less than n one plus, फिर आई प्लस प्लस यहाँ पर, उसके बाद a one i S C dot next int, यहाँ पर आपका हो गया इनपुट। और उसी तरह से एक नया लेंथ लिया गया जो कि एन टू में स्टोर किया गया, वापस से ए टू को इनिशियलाइज किया गया और वापस से यहाँ पर देखिए एक और नया एरे में जो Coefficient है वो आ चुका है। उसके बाद एक बात यह है कि आप जो नया एरे बनाएंगे उसका लेंथ क्या होने वाला है। आप क्या एक चीज गौर कर पा रहे हैं यहाँ पर कि जो इसका लेंथ है वो ये दोनों के सम के, ये दोनों के सम यानी कि इसका जो लेंथ होगा और इसका जो लेंथ होगा ये दोनों के सम से अगर माइनस वन करते हैं, एक घटा देते हैं, उतना ही आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखिए one two three four five six seven, seven है, ये दोनों का जो लेंथ है उसको प्लस करिएगा तो सेवन आ रहा है। और यहाँ पर चलिए देखते हैं, गिनते हैं कितना है, one two three four five six, यहाँ पर सिक्स ठो कोएफिशिएंट्स आने वाला है। तो आपको क्या ये समझ में आया कि जो आप नया एरे बनाने वाले हैं उसका लेंथ क्या होगा, उसका लेंथ दोनों के लेंथ को प्लस करने के बाद माइनस करना है वन से, तो वही उसका लेंथ हो जाएगा। तो वही मैंने यहाँ पर किया है कि एक पी, एक और नया एरे बनाया, पी डिनोट कर रहे हैं यहाँ पर प्रोडक्ट को।
एक एरे बनाया जिसको इनिशियलाइज कहाँ तक किया मैंने, N one plus N two minus one, तो ये इसका लेंथ हो गया। फिर अब मेन चीज आ गया इस फॉर लूप के अंदर। देखिए यहाँ पर क्या है, for I is equals to zero, I less than N one, I plus plus. ये एक आउटर लूप है जो कि कितना तक चल रहा है, जो एन वन का लेंथ है, यहाँ पर जो इसका लेंथ है वहां तक चल रहा है जो आउटर लूप है। और इनर लूप कहाँ तक चल रहा है, जो एन टू का, यानी कि जो सेकंड वाला पॉलिनोमियल है यहाँ पर two plus zero x plus four x square, ये जो है इसका जो लेंथ आएगा उतना तक इनर लूप चल रहा है। और int sum is equal to I plus J. I plus J से मैंने क्या किया, आई प्लस जे मैंने इसलिए किया क्योंकि जो प्रोडक्ट का जो भी पोजीशन है, जैसे कि मुझे कैसे पता चलेगा कि इसी वाले पोजीशन पे टू डालना है और इसी वाले पोजीशन पर यहाँ पर जीरो डालना है, इसी वाले पोजीशन पर टेन डालना है, तो वो मुझे कैसे पता चलेगा। दरअसल हो क्या रहा है यहाँ पर कि जो नया एक एरे बना रहा हूं मैं, उसके एक एक पोजीशन को डिनोट कर रहा है, जैसे जो भी इंडेक्स है उसका डिनोट कर रहा है कि उसका एक्स का पावर क्या है। जैसे कि आपने ये चीज अगर गौर किया होगा तो आपने यहाँ पर देखा होगा कि ये x to the power zero है, x to the power one है, x to the power two है। और यहाँ पर जो आप यूजर से इनपुट ले रहे हैं एरे, उसका जो इंडेक्स नंबर है वही x के पावर को डिनोट कर रहा है। जीरो इंडेक्स पे है तो वो क्या डिनोट कर रहा है, जीरो इंडेक्स पे है तो क्या डिनोट कर रहा है, x to the power zero. First index पे है तो क्या डिनोट कर रहा है, x to the power one. Second index पे है तो क्या डिनोट कर रहा है, x to the power two. तो उसी तरीका से हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो जो पोजीशन पर, जैसे कि आप जब भी दो चीज को मल्टीप्लाई करते हैं, x multiplied by x two, तो वो क्या होता है, x multiplied by x two, तो उसका पावर क्या होता है, एक्स एस क्यूब, एक्स का क्यूब आता है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो थर्ड वाला जो पोजीशन है, यानी कि थर्ड वाला जो इंडेक्स है, ये क्या हो गया, जो थर्ड वाला इंडेक्स है पी, पी का, वहां पर उसका मल्टीप्लीकेशन हम लोग स्टोर करवाने वाले हैं। इसीलिए यहां पर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं sum is equal to I plus J. I plus J क्या कर रहा है, पावर डिनोट कर रहा है जिस जगह पर यह प्रोडक्ट स्टोर होने वाला है। तो अब यहां पर क्या हो रहा है कि सम में निकल गया, फिर पी सम, पी, पी जो सम वाला पोजीशन है उसको is equal to P sum जो उसके पहले वैल्यू था, प्लस ए वन का जो आईथ पोजीशन पे वैल्यू और ए टू का जो जेथ पोजीशन पे जो वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई कर दो। तो यहां पर क्या हुआ, चलिए देखते हैं। यहां पर वन से मान लीजिए मैं नीचे ही और अच्छा यहां से स्टार्ट करते हैं, वन से मैंने मल्टीप्लाई किया टू को, तो इसका पावर कितना आएगा, जीरो प्लस जीरो, उसका पावर कितना आ रहा है जीरो, तो जीरो इंडेक्स पे वो स्टोर हो जाएगा। जैसे जीरो इंडेक्स पे ये स्टोर हुआ, फिर क्या किया one multiplied by zero x, तो यहां पर क्या होगा कि जो इसका पोजीशन है, जो इसका इंडेक्स है वो क्या है, वन है, और इसका इंडेक्स क्या है, जीरो है, तो जीरो प्लस वन क्या हो जाएगी, फर्स्ट इंडेक्स पे अब उसका सम स्टोर होगा। फिर वन से मल्टीप्लाई किया आपने फोर एक्स स्क्वायर को, तब उसका इंडेक्स क्या आया, उसका इंडेक्स आया एक्स स्क्वायर, यानी कि सेकंड वाला पोजीशन पे, तो वहां पर टेन इस तरह से स्टोर हुआ।
तो ये इसी तरह से जब तक ये पूरा लूप खत्म नहीं हो जाता, यानी कि वन इससे पूरा मल्टीप्लाई करेगा, जीरो इससे पूरा मल्टीप्लाई करेगा, थ्री एक्स स्क्वायर इससे पूरा मल्टीप्लाई करेगा, टू एक्स क्यूब इससे पूरा मल्टीप्लाई करेगा, तो ये मल्टीप्लाई कर करके उस उस पोजीशन पे सम को स्टोर करता चला जाएगा। जो भी आया, जैसे कि मान लीजिए टू एक्स स्क्वायर आया कभी, फिर उसके बाद थ्री एक्स स्क्वायर आया, तो वो दोनों को प्लस करके फाइव एक्स स्क्वायर होने वाला है ना। तो इसीलिए यहाँ पर हम लोग सम को, जो सम वाला पोजीशन है उस पर पी सम जो पहले का वैल्यू है उस पर नया जो प्रोडक्ट आ रहा है, एक बार मान लीजिए टू एक्स स्क्वायर आया, फिर आपने घूमा, फिर वापस से मल्टीप्लाई किया तो आपको आया फिर थ्री एक्स स्क्वायर, तो उसको भी तो ऐड करना पड़ेगा। तो इसलिए पुराना जो वैल्यू है उसमें मल्टीप्लाई कर दो, उसमें प्लस कर दो जो नया प्रोडक्ट वैल्यू आ रहा है। तो ये पूरा प्रोडक्ट को आपका कैलकुलेट कर देगा। और यहाँ पर सिंपली से एंड में क्या हो रहा है, i is equal to zero, i less than n one plus n two minus one, i plus plus. जो प्रोडक्ट वाला जो एरे है, प्रोडक्ट वाला एरे का जो लेंथ है वहां तक मैं ये वाला चला रहा हूं लूप, और ये सिंपली से आपका प्रिंट कर दे रहा है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वेबसाइट को विजिट करिएगा, सब कुछ वहां पर आपको एकदम अरेंज फॉर्मेट में मिलने वाला। तब तक के लिए गुड बाय।